Hey guys, welcome back to our channel. आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी प्रोडक्ट के बारे में जो हर गेमर और पीसी एंथुसियास्ट के लिए इम्पोर्टेंट होता है, और वो है पावर सप्लाई यूनिट, जिसको psu बोला जाता है। स्पेशली हम बात करेंगे ant esports SMPS के बारे में। क्या ये psu आपका पीसी के लिए बेस्ट चॉइस है? चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज ये है ant esports का V S five zero zero L S M P S. Ant sports का नाम आपने ज़रूर सुना होगा, स्पेशली अगर आप गेमिंग एक्सेसरीज या पीसी कंपोनेंट्स खरीदना चाहते हैं। ये कंपनी काफ़ी अफोर्डेबल और रिलायबल प्रोडक्ट बनाती है और ये psu भी उसी कैटेगरी में आता है। आप थोड़ा स्पेस के बारे में बात करते हैं। इसका मॉडल नंबर है V S five zero zero L और इसका वाटेज है 500। लेकिन इस कंपनी का S M P S multiple wattage option में अवेलेबल होता है, जैसे 450 वाट, 550 वाट, 650 वाट एटसेट्रा। आपका ज़रूरत के हिसाब से आप मार्केट से खरीद सकते हैं। इस psu में 80 प्लस एफिशिएंसी रेटिंग है, which means ये एनर्जी एफिशिएंट है और आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल को भी ज़्यादा नहीं बढ़ाएगा। इसमें आपको मल्टीपल कनेक्टर्स मिलते हैं, 24 pin, 8 pin CPU connector, PCI connector और साटा कनेक्टर्स, जो लगभग हर pc build के लिए काफ़ी होते हैं। और हाँ, इसमें एक साइलेंट फैन भी है जो हीट को एफिशिएंटली डिसिपेट करता है, तो आपका सिस्टम कूल और क्वाइट रहेगा। अब हम दिखाएंगे इस SMPS का अंदर आपको क्या-क्या मिलता है।
तो बॉक्स का इस साइड के अंदर आप देख सकते हैं सारे इनपुट आउटपुट वोल्टेज और कनेक्टर का डिटेल्स दिया हुआ है, जहां पे motherboard connector, CPU connector, PCI connector, SATA connector और मोलेक्स कनेक्टर के बारे में दिया हुआ है। और बॉक्स का इस साइड में V S five double zero L लिखा हुआ है और वैल्यू सीरीज लिखा हुआ है। तो इसका ऊपर साइड में हम देखते हैं यहाँ पे भी ant esports का नाम और V S five double zero L लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसको खोलते हैं और खोल के देखते हैं बॉक्स का अंदर क्या क्या मिलता है। तो जल्दी से मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के साथ साथ आप पहले देख सकते हैं इसका यूज़र मैनुअल, और यूज़र मैनुअल में सारे डिटेल्स दिया हुआ है, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं। इस कितना कनेक्टर मिलता है और कितना वोल्ट मिलता है कनेक्टर के अंदर, इस तरह सारे डिटेल्स आप देख सकते हैं। तो इसको मैंने रखता हूँ साइड में और बाकी डिटेल्स को आपको सामने दिखाता हूँ। इस पैकेट का अंदर कुछ टाई दिया हुआ है केबल को मैनेजमेंट करने के लिए, और इसके साथ कुछ स्क्रू भी दिया हुआ है इस SMPS को कैबिनेट के साथ अटैच करने के लिए। उसके बाद ये एसी पावर केबल है। इस पावर केबल का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है।
नॉर्मल बाज़ार में जो मिलता है उससे बेहतर है। यहाँ पे ant esports का एक येलो कार्ड दिया हुआ है, जहाँ पे एक क्यूआर कोड भी है। क्यूआर कोड को स्कैन करके इसका वेबसाइट में जा सकते हैं, उसका सारे डिटेल्स भी आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद ये जो मेन प्रोडक्ट है आप देख सकते हैं, इसका पैकेजिंग आप देख सकते हैं। इस, इस तरह पैकेट में इस S M P S available है और इसका अंदर आप देख सकते हैं ये है आपका मेन प्रोडक्ट है। इस साइड में इसका फैन मिलता है और यहाँ पे एसी पावर केबल को अटैच करने के लिए सॉकेट और यहाँ पे सारे वोल्टेज कितना सप्लाई होगा इसका सारे details 12 volt minus 12 volt plus 5 volt plus minus इस तरह सारे डिटेल्स यहाँ पे मिलता है। तो इसको मैं खोलता हूँ और देखता हूँ इसका केबल का क्वालिटी कितना अच्छा है। इसका जो डीसी सप्लाई केबल है आपके सामने दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे सीपीयू कनेक्टर है। इस एसएमपीएस के अंदर सीपीयू कनेक्टर 8 पिन में अवेलेबल है। नॉर्मल जो सीपीयू कनेक्टर होता है वो 4 पिन में मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन ये हाई एंड पावर सप्लाई है इसलिए यहाँ पे 8 पिन मिलता है। और ये है 24 पिन मेन कनेक्टर है और इसका कनेक्टर का क्वालिटी अच्छा है और इसका जो केबल का क्वालिटी या वायर का क्वालिटी है ये, लेकिन कूलर मास्टर का एसएमपीएस में जो केबल मिलता है उसका क्वालिटी इससे अच्छा है। और बाकी कनेक्टर को आपको दिखाता हूँ। देखिए यह है जीपीयू कनेक्टर, मतलब अगर आप ग्राफिक्स कार्ड यूज करते हैं तो ग्राफिक्स कार्ड में जो पावर सप्लाई लगता है तो इस कनेक्टर वहाँ पे अटैच होगा। उसके बाद देखिए देखिए यहाँ पे चार साटा कनेक्टर अवेलेबल है। और उसके बाद ये है सीपीयू कनेक्टर जो पहले आपको बोला है, ये फोर प्लस फोर मतलब एट पिन में अवेलेबल है। कुछ मदरबोर्ड में फोर पिन में सप्लाई इनपुट होता है और कुछ मदरबोर्ड में एट पिन में इनपुट होता है। और ये है main motherboard connector. Motherboard connector ये देखिए ये ट्वेंटी फोर कनेक्टर, लेकिन इसमें ट्वेंटी प्लस फोर पिन एक साथ में अटैच करके इस तरह कनेक्टर होता है, क्योंकि जो ए टी एक्स पावर सिस्टम होता है वो ट्वेंटी फोर पिन में काम करता है। और इस एस एम पी एस में एक फोर पिन मोलेक्स कनेक्टर भी अवेलेबल है, जो कनेक्टर के हिसाब से किसी भी डिवाइस के ऊपर आप लगा सकते हैं। मैंने इस एस एम पी एस को ऑफलाइन मार्केट से टू थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ में ख़रीदा था, लेकिन ऑनलाइन आप चेक कर सकते हैं, ऑनलाइन काफ़ी सस्ता इस एस एम पी एस मिलता है। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन का ऊपर दे दिया है, आप चाहे तो अमेजोन या फ्लिपकार्ट का ऊपर इस एस एम पी एस को खरीद सकते हैं। और इसका प्राइस भी उतना नहीं है जितना मैंने ऑफलाइन मार्केट से ख़रीदा है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।